अज हम बनाने वाले धाबा स्टाइल दाल तड़का जो होती है सबकी फेवरिट तो इसके लिए आप एक कप चना दाल और एक कप तूर्ट दाल को नमक दाल कर बॉयल करके रख लीजिए अब एक पैन में घी गरम कीजिए और उसमें एड कर ये थोड़ा सा जीरा थोड़ी सी दाल चिनी और एक तेज पता अच्छे से भून लीजिए और उसमें अब एक मीडियम प्याज स्लाइस करके डालिए प्याज जब गोल्डन ब्राउन हो जाए तो उसमें एक चमच अद्रक लैसुन का पेस्ट डाल दीजिए अद्रक लैसुन को अच्छे से भूनने के बाद इसमें आप दो मीडियम बारी कटे हुए टमाटर एड़ कर दीजिए टमाटर के पूरी तरह पक जाने के बाद आप इसमें लाल मिर्ची, हल्दी, धनिया, नमक और थोड़ा सामचुर पाउडर मिलाके दो से तीन मिनिट के लिए भून लीजिए और उसके बाद आप इसमे बॉयल की हुई दाल डाल दीजिए और इसे 5-6 मिनिट के लिए पका लीजिए अब जब दाल अच्छे से पक जाएगी तो इसे साइड में रख लीजिए और अब हम एक तड़का बनाएंगे जो हम इसमें उपर से डालेंगे तड़का बनाने के लिए एक तड़का पैन में घी गरम कीजिए उसमें बारिक कटा हुआ लहसुन डाल दीजिए लहसुन के भुनने के बाद आप उसमें थोड़ी सी हींग लाल मिर्च का पाउडर और सुखी लाल मिर्च डालिए सबके अच्छे से भुनने के बाद इसे डाल में उपर से डाल दीजिए और अच्छे से म